नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए। आज के इस वीडियो में हम Three Phase लोको में SB-1 panel के बारे में बात करेंगे। S B one panel machine room number one में एच बी वन के बगल में लगा हुआ रहता है। इस एस बी वन पे जाके जब हम पैनल को खोलेंगे तो क्या-क्या चीज़ें दिखेंगी उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। जैसे ही हम दरवाज़ा खोलेंगे तो सबसे ऊपर SB-1 panel में चार प्रोग्रामिंग स्विच दी है, एक सौ बावन, एक सौ चौवन, एक सौ साठ और दो सौ सैंतीस पॉइंट वन। इस प्रोग्रामिंग स्विच में ऑन इलेवन यानी इसका ओ, इसका एन, इसका वन, इसका one, on eleven position normal होती है। एक सौ बावन स्विच की पोजीशन जीरो और वन होती है, ये जीरो पे रहता है, वन पे करने पे ये थ्रॉटल फेलियर के समय इसको वन पे करते हैं। इसकी वीडियो अलग से पड़ी हुई है। एक सौ चौवन में एक साइड एन रहेगा, एक साइड वन, एक साइड टू, एक साइड वन प्लस टू, ठीक है। ये एन पे रहता है इसका नॉब, ये बोगी आइसोलेट करने के काम आता है। एक सौ साठ नंबर जो होता है ये आपका शंटिंग के समय यूज़ होता है। अगर इसको जीरो पे कर देंगे तो ये पंद्रह किलोमीटर से स्पीड में फिर गाड़ी चलेगी, शंटिंग के पर्पज़ से यूज़ होता है। दो सौ सैंतीस पॉइंट वन इसको जब जीरो पे तब करते हैं जब हमारा वीसीडी एबनॉर्मल बिहेव कर रहा हो, यानी वीसीडी का हम साठ सेकंड वाली साइकिल पूरी कर रहे हैं, उसके बाद भी वीसीडी अप्लाई कर रहा है, माल फंक्शनिंग कर रहा है वीसीडी, तब इस दो सौ सैंतीस पॉइंट वन स्विच का यूज़ किया जाता है। उसके बगल में आपके वीसीयू वाले लोगों में वीसीयू लगा हुआ है। उससे पहले एक सिमुलेशन मोड का लाइट और चाबी का स्लॉट है, उससे हमें मतलब नहीं है, मेंटेनेंस के लिए होता है, जिससे हमें मतलब है उन्हीं के बारे में बात करते हैं। फिर एक वीसीयू का एक येलो कलर का पुश बटन रहता है, सेल्फ इल्यूमिनेटेड होता है, यानी जब उसको दबाएंगे पुश करेंगे तो उसमें लाइट भी जलेगी। उसके बगल किसी किसी लोकों में ई सी पी एस डब्ल्यू का स्विच लगा होता है वन और जीरो का। इसका मतलब होता है इमरजेंसी कंप्रेसर स्विच। जब आपका कंप्रेसर बी एल सी पी के ऑटो पोजीशन पे नहीं काम करता है तब इस स्विच को ऑपरेट किया जाता है। इसके बगल आप देखेंगे कुछ रजिस्टेंस लगे होते हैं ग्रीन कलर के, जो कि ट्रेन बस का और 78 रिले का होता है।
उसके बाद उसके नीचे एम सी बियाँ लगी होती हैं कई। अब MCB का जो सीरियल नंबर है वो लगभग यही रहता है, कुछ चेंज भी हो सकता है, प्लस उस पर नाम भी लिखा रहेगा। जैसे एक सौ सत्ताईस पॉइंट थ्री बाई वन ये ड्राइवर कैब चालक कक्ष का ब्रेकर होता है। उसके बगल एक सौ सत्ताईस पॉइंट बारह ये होता है आपका पेंटोग्राफ और डीजे का। उसके बगल लगा होगा एक सौ सत्ताईस पॉइंट इक्यानवे बाई वन ये होता है पावर सप्लाई सर्किट ब्रेकर। उसके बगल रहेगा तीन सौ दस पॉइंट वन बाई वन ये हेडलाइट का रहता है। उसके बगल रहेगा एक सौ सत्ताईस पॉइंट वन बाई वन ये traction converter S R one का सर्किट ब्रेकर है। और एक सौ सत्ताईस पॉइंट इलेवन बाई वन ये गेट वन का होता है। जब हमको प्रोग्राम स्विच से बोगी आइसोलेट करना होगा तभी इस एक सौ चौवन का यूज़ करेंगे, और जब MCB द्वारा आइसोलेट करना रहेगा तो इन दोनों स्विच को ऑफ कराया जाता है। ठीक है, उसके बगल एक सौ सत्ताईस पॉइंट टू बाई वन लगा होता है, ये मॉनिटरिंग सर्किट ब्रेकर होता है। उसके बगल बर वन का एक सौ सत्ताईस पॉइंट बाईस बाई वन ये बर वन का MCB है, ये लगा होता है। उसके बाद का स्पीड सेंसर का एक सौ सत्ताईस पॉइंट पच्चीस बाई वन ये स्पीड सेंसर का है। ठीक है, ये इम्पॉर्टेंट वाले हमने बताए हैं। इसमें बीच में आपके सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक सर्किट ब्रेकर एक सौ सत्ताईस पॉइंट नाइन बाई वन और एक सौ सत्ताईस पॉइंट नाइन बाई टू ये central electronic circuit breaker one का है, ये ब्रेकर टू का है। ठीक है, और इस तरह इसमें और भी लगे रहते हैं लेकिन उनका उतना यूज़ नहीं है। उसके बगल में हमारा M V R eighty six minimum voltage relay eighty six और उसके बगल O C R seventy eight लगा होता है, ये शीशे में बंद होता है। ठीक, अब अगर उसके नीचे हम देखें तो आपको यहाँ पे दिखेगा 89.7, ये होता है अर्थ फॉल्ट रिले, ये रेड कलर का दिखेगा आपको। उसके बगल फिर इसी अर्थ फॉल्ट का फिर रजिस्टेंस हो लगा होगा। ठीक है, अर्थ फॉल्ट का ये रजिस्टेंस है। और उसके बाद कुछ आपके Contactor लगे होंगे, जैसे पहला होगा 126.5, ये कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स ऑफ के लिए है। उसके बगल 136.4, ये आपके VCB का Contactor है, सी ऑफ Contactor और VCB Contactor हो गया। फिर उसके बगल एक और होता है 126.7, ये कैब वन के लिए power supply for cab one.
इसका Contactor रहेगा और उसके बगल रहता है एक सौ छत्तीस पॉइंट तीन, एक सौ छत्तीस पॉइंट तीन, ये होता है टाइम रिले फॉर VCB। इतने ये Contactor लगे होते हैं, ठीक है। और इसी के बगल में लाल पट्टी के नी, लाल पट्टी लगी होती है या पीली पट्टी, और उसके नीचे आपके ब्लॉकिंग डायोड कई सारे लगे होते हैं, ठीक है, कई सारे ब्लॉकिंग डायोड लगे होते हैं। और उसके बाद नीचे फिर शीशे में पैक कुछ आइटम रहेगा और उसके बगल पीटी फ्यूज रहेगा। अब पीटी फ्यूज, दो पीटी फ्यूज तो आपके स्पेयर में रहेंगे, ये भी पीटी फ्यूज है और ये भी, ये दोनों स्पेयर में रहेगा, ठीक। और एक पीटी फ्यूज जिसमें वायर कनेक्ट है वो आपका पीटी फ्यूज वर्किंग वाला है। ये दो एम्पियर का पीटी फ्यूज है। इस पीटी फ्यूज में एक रेड कलर का ऊपर नाब लगा होता है, जब आप ऊपर से देखेंगे एक रेड कलर का ऐसे नाब रहता है, जब ये पीटी फ्यूज मेल्ट करेगा तो वो हल्का सा ऊपर की तरफ आ जाता है, ठीक है। ये दो एम्पियर का होता है। जब कभी catenary voltage out of limit का मैसेज आए, उस समय हो सकता है ट्रबल शूटिंग के दौरान इस पीटी फ्यूज को आपको चेक करना पड़े, तो यही देखना रहता है कि ये रेड चीज़ ऊपर ना आ गया हो, और अगर ये मेल्ट हो गया हो तो इसको ऐसे स्लाट से खींच लेते हैं और जो स्पेयर वाला लगा है उसको स्लाट से निकाल के इस वाले स्लाट में लगा दिया जाता है। लेकिन ये काम करने से पहले आपका डीजे ओपन और पेंटो ज़रूर लोअर होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि डीजे तो ओपन रहेगा ही, पेंटो लोअर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक। और ये जो शीशे में बंद है इसमें भी कुछ हमारे Contactor लगे होते हैं। तो सबसे पहले लगा होता है तीन सौ अड़तीस पॉइंट वन, ये हेडलाइट का Contactor है, ठीक। उसके बगल में आपके लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है 126 और 218, ये दोनों Contactor लगे होते हैं। इन Contactor की बनावट ऐसे होती है, ऐसे राउंड सा होगा, इसमें यहाँ पे एक पत्ती, पत्ती निकली रहती, वही उस पर नीचे जाके लगता है, तभी आपका Contactor पिकअप करता है। इस Contactor को अगर कंट्रोल आपका कह रहा है तो इस नाब जो पत्ती है इसको नीचे दबा के इसको मैनुअल भी पिकअप कराया जाता है, लेकिन वो तब जब टीएलसी और सेट से ने अलाउ कर दिया हो। तो ये जो 126 नंबर का Contactor है ये कंट्रोल सर्किट का Contactor है, और 218 नंबर का जो Contactor है ये कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स का Contactor है।
ठीक है, तो जब हमारी गाड़ी चल रही होगी सी ऑन के समय जब डी पे रहता है तो हमारा ये दोनों पिकअप रहता है, और कूलिंग मोड में हमारा क्या होगा, केवल 126 क्लोज रहेगा, 218 ओपन रहेगा। वही काम जब हम वीसीयू से करते हैं, जब वीसीयू को प्रेस कर रहे होते हैं उस समय हमारा केवल 218 Contactor खुलता है, 126 Contactor लगा रहता है, जिसके कारण हमारा बीपी प्रेशर ड्रॉप नहीं होता है। अगर सी से हमने ऑफ कर दिया तो दोनों हमारे Contactor ड्रॉप हो जाएंगे और गाड़ी में इमरजेंसी ब्रेक भी लगेगा। ठीक है, इसीलिए वीसीयू का यूज़ किया जाता है। तो इसी तरह का वहाँ पे आपको लोको पे चीज़ें लगी हुई मिलेंगी। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और वहाँ पे आप देखेंगे तो एक एक चीज़ वहीं पे लगी हुई है, तो उससे कोरिलेट करके आप अपने नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। डायरेक्ट लोको में ले जाकर हमने फ़ोटो नहीं लिया है क्योंकि ये थोड़ा सेफ्टी के लिहाज से सही नहीं है कि लोको का लाइव फ़ोटो हम सोशल मीडिया पे अपलोड करें। तो ये फ़ोटो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर जाएंगे तो आपको यही चीज़ें मिलेंगी, फिर उससे आप अपने आप नॉलेज को और बढ़ा सकते हैं। एक चीज़ और, एस बी वन के ही नीचे हमारा व्हीकल कंट्रोल यूनिट लगा होता है, वी सी you number one, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स। ठीक है, इसी में कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स के नीचे कार्ड वगैरह लगे होते हैं और इसमें एक बगल में सेंसर भी आपको लगा होता है जो इसके टेम्परेचर को देखता रहता है, मॉनिटर करता रहता है। जब इस कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स का तापमान 70 डिग्री से ऊपर हो जाता है तो आपके पैनल ए पे एल एस सी का लैंप जलता है और आपका टी बी जीरो हो जाता है। उस समय आपको कूलिंग मोड का यूज़ करके इसको ठंडा करना रहता है। नॉर्मली जब लोको चल रहा होता है तो मशीन रूम ब्लोअर के हवा के द्वारा ये कंट्रोल इलेक्ट्रॉनिक्स के कार्ड ठंडे होते रहते हैं और जब कूलिंग करते हैं तो सिर्फ एम आर बी, अगर वो सिंगल फेज़ वाली एम आर बी है तो उससे ये ठंडा होता रहेगा। कुछ लोगों में मॉडिफाइड करके मशीन रूम ब्लोअर को Three Phase का कर दिए हैं, उस लोको में कूलिंग करना मना है क्योंकि कूलिंग में हमारी तीनों ऑक्सिलरी कन्वर्टर काम नहीं करते हैं, तो ये एम आर बी भी नहीं चल पाएगा क्योंकि इसको बरटू से सप्लाई दिया गया है। तो ऐसे लोकों में कूलिंग मना होती है। जो लोको इस टाइप के होते हैं जिसमें M R B three phase का है, उसमें कैब में पंपलेट भी लगाया गया है।
SB-1 में जितनी भी एम सी बियाँ लगी हैं इनको ऑपरेट करने से पहले सी का ऑफ होना ज़रूरी है, सिवाय सिर्फ एक ऐसा है इसमें जिसके लिए आपको ज़रूरत नहीं है, वो है ये तीन सौ दस पॉइंट वन बाई वन, यानी ये हेडलाइट का MCB है। इसको ऑपरेट करने से पहले आपको केवल VCB ऑफ करना है, बाकी ये जितनी एम सी बियाँ लगी हैं इनको ऑपरेट करने से पहले आपको सी ऑफ करना पड़ेगा। प्रोग्रामिंग स्विच का ये है, सबके बारे में अलग-अलग है। इसमें केवल दो सौ सैंतीस पॉइंट वन यानी जो विजिलेंस वाला है उसको ऑपरेट करने से पहले सी ऑफ करना ज़रूरी है, बाकी के लिए नहीं। उसके लिए अलग-अलग कंडीशन है, वो अलग वीडियो पड़ा हुआ है, देख लीजिएगा आप लोग। और एक सौ चौवन से जब बोगी काटेंगे तब तो सी ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब बोगी वापस सर्विस में लाना होगा इस एक सौ चौवन से तो भी सी ऑफ करने की ज़रूरत पड़ेगी। ये O C R seventy eight as a Q L M काम करता है। ये ओवर करंट रिले है मेन ट्रांसफार्मर का, ठीक है। M V R minimum voltage relay eighty six है। ये जब वोल्टेज लिमिट से कम हो जाएगा तब ये ऑपरेट होगा, ठीक। और ये सिर्फ कूलिंग के समय ही काम आता है, ट्रैक्शन के समय नहीं। कुछ लोगों में R T I S real time information system ये अगर लगाया गया है तो उसकी भी MCB यहीं पे SB-1 में होता है, ठीक है, SB-1 में यहीं पे लगा होता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये वीडियो आपके नॉलेज को बढ़ाने के लिए बहुत हेल्पफुल होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों और अपने रनिंग ग्रुप में इसको शेयर करें ताकि लाइन पर होने वाले फेल्योर्स को हम मिनिमाइज़ कर सकें। Thank you.